बताना है कि matrix वन फोर टू थ्री इसकी जो आइगन वैल्यू होंगी इन चार ऑप्शंस में से किसकी आइगन वैल्यू इसके matrix के आइगन वैल्यू की तरह या सेम नहीं होगी। तो आप अगर इस matrix का ट्रेस देखते हैं तो इसका ट्रेस फोर आता है और अगर इसका Determinant चेक करते हैं तो इसका Determinant माइनस फाइव आता है। अब यहाँ से अगर हम कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाते हैं तो उसके जो रूट्स हैं वो सेम matrix के बराबर होंगे अगर उसका ट्रेस और Determinant सेम होगा तो। आप ऑप्शन ए में देख सकते हैं इसका ट्रेस भी फोर है और Determinant माइनस फाइव है, तो यहाँ से जो Eigenvalues आएंगी वो सेम आएगी। ऑप्शन बी में अगर देखते हैं तो ट्रेस आपको फोर है और इसका जो Determinant है वो माइनस फाइव आता है। यहाँ पर देखते हैं तो ट्रेस फोर है और Determinant माइनस फाइव आएगा, लेकिन ऑप्शन डी में ट्रेस सिक्स है और इसका जो Determinant है वो फाइव है, तो यहाँ से डिफरेंट Eigenvalues आएंगी। और आपसे पूछा गया था कि matrix जो गिवन matrix है किसके Eigenvalues सेम नहीं होगी, तो ऑप्शन डी के सेम नहीं होगी।